नमस्ते दोस्तों, मैं Sonia Goyal Jaipur the pink city channel पर आपका स्वागत करती हूँ। मैं एक ब्यूटिशियन और आयुर्वेद स्कॉलर हूँ। जिन लोगों के बाल बढ़ते नहीं हैं या कम बढ़ते हैं, उन लोगों के लिए आज के इस वीडियो में बताया जाने वाला घरेलू उपचार किसी संजीवनी से कम नहीं है। बालों को तेजी से बढ़ाने के लिए आपको दो चीजें काम में लेनी है, वो है नारियल का तेल और प्याज का रस। एक कटोरी में दो चम्मच नारियल का तेल ले लीजिए। नारियल के इस तेल में आपको प्याज का रस मिलाना है। बाजार में प्याज लाल और सफेद दो तरह के मिलते हैं। आप इस उपचार के लिए दोनों में से किसी भी तरह का प्याज काम में ले सकते हैं। जब बाजार में सफेद प्याज मिलता हो तब सफेद प्याज काम में लीजिए, जब सफेद प्याज नहीं मिले तो लाल प्याज काम में ले लीजिए। प्याज का रस निकालने के लिए दो मीडियम साइज के प्याज छीलकर उनका छिलका हटा दीजिए और इनको मोटे टुकड़ों में काट लीजिए और मिक्सी में डालकर थोड़े से पानी के साथ पीस लीजिए। पीसने के बाद इसे चलनी में से छान लीजिए। इस तरह से प्याज का रस निकल आएगा। अब इस प्याज के रस की दो चम्मच पहले से कटोरी में लिए हुए नारियल के तेल की दो चम्मच में आपको अच्छी तरह से मिला लेनी है। अब आप इस हर्बल दवा को अपने बालों में और सिर में उंगलियों की हेल्प से हल्के हाथों से मालिश करते हुए लगा लीजिए। 20 मिनट तक आपको इसे सिर में लगा रहने देना है। 20 मिनट बाद सादे पानी से आपको बाल धो लेने हैं। ये उपचार आपको हफ्ते में तीन बार करना है, यानी आपको इसे एक दिन छोड़कर एक दिन करना है। इस उपचार को काम में लेने से एक हफ्ते में ही बाल तेजी से ग्रो करने लग जाते हैं। तीन से चार हफ्ते तक इस उपचार को लगातार यूज करने से बालों की बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाती है। आप इस उपचार को लगातार दो से तीन महीने तक भी यूज कर सकते हैं। इस उपचार से बाल ग्रो भी करते हैं और झड़ने भी बंद हो जाते हैं। इस तरह दोहरा फायदा आपको इस उपचार से मिल जाएगा। जब तक इस उपचार को करें तब तक थोड़ी सी सावधानियां भी बरतें ताकि बाल जल्दी ग्रो करें। वो सावधानियां मैं आपको बता रही हूँ। कोल्ड ड्रिंक्स, फास्ट फूड से दूर रहना चाहिए क्योंकि ये हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। ये बालों की जड़ों को कमजोर करते हैं, जिससे बाल गिरते हैं और उनकी ग्रोथ भी नहीं होती है। रोजाना सुबह सुबह अपने आसपास के गार्डन में कुछ देर के लिए घूमने जरूर जाना चाहिए। अगर सुबह किसी भी तरह संभव नहीं हो तो शाम के समय जरूर जाना ही चाहिए। इससे बॉडी की हर सेल को भरपूर ऑक्सीजन मिल जाती है, जिससे शरीर के हर अंग की ग्रोथ बहुत अच्छी और तेज हो जाती है। जाहिर है कि ये आपके बालों को भी तेजी से ग्रो करने में सबसे बड़ी हेल्प करेगा और वो ग्रोथ परमानेंट होती है। तो इस तरह आप इस घरेलू उपचार को यूज कीजिए और साथ में ये सावधानियां रखिए और देखिए आपके बाल तेजी से ग्रो करने लगेंगे। दोस्तों, मेरी आपसे ये छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखे हुए लाल रंग के बटन को क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जब आप चैनल सब्सक्राइब कर लें तो ये एक बेल या घंटी का निशान बना हुआ है, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इससे क्या होगा दोस्तों कि हम जब भी आपकी हेल्प के लिए कोई भी नया वीडियो अपने इस चैनल पर लाएंगे तो आपको उसकी जानकारी फ्री में तुरंत मिल जाएगी और आप हमारा हर नया वीडियो टाइम से देख सकेंगे।
आपसे कोई वीडियो मिस नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यह वीडियो फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा हो सके। बालों की और भी समस्याओं जैसे बाल झड़ना, समय से पहले बाल सफ़ेद होना, बालों की अच्छी ग्रोथ, ड्राई हेयर आदि के लिए बेहतरीन घरेलू उपचार देखने के लिए आप इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक्स को क्लिक कीजिए। इसके अलावा आप अपनी समस्याएं हमें वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल इन्फॉर्मेशन देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए।